बोलो प्रभु यीशु मसीह की। परमेश्वर पिता का धन्यवाद हो कि उसने आज हमें फिर से मौका दिया है कि आज हम उसके वचन को लेकर खड़े हैं। सारी इज्जत महिमा हम प्रभु यीशु मसीह को देते हैं। आज के वचन के ध्यान के लिए हम लोग पढ़ेंगे नीति वचन उसका ग्यारह अध्याय और उसका तेईसवां पद। नीति वचन उसका ग्यारह अध्याय और उसका तेईसवां पद, वहां पर इस प्रकार लिखा है, धर्मियों की लालसा तो केवल भलाई की होती है, परंतु दुष्टों की आशा का फल क्रोध होता है। धर्मियों की लालसा तो केवल भलाई की होती है, परंतु दुष्टों की आशा का फल क्रोध होता है। आइए एक मिनट के लिए हम अपने सिरों को झुकाएंगे और प्रार्थना में चलेंगे। सर्वशक्तिमान दयालु पिता परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह के नाम से हम आपके करीब आते हैं। धन्यवाद देते हैं आपके इस वचन के लिए जो आज आपने दिया है। प्रार्थना करते हैं प्रभु, इस वचन को खोलिए, रिवील करिए, ताकि हम सब प्रभु अपने जीवनों को आपके वचन के मुताबिक ढाल सकें और अपने अपने जीवन से प्रभु आपके नाम को महिमा दे सकें। प्रभु हमारे हृदयों को एक अच्छी भूमि बनाइए, ताकि जो वचन आज आपके माध्यम से बोया जाता है वो हमारे हृदयों में हजार गुना फलवंत हो। प्रभु मैं अपने आप को भी आपके समक्ष लाता हूँ, प्रार्थना करता हूँ आप अपने सामर्थ्य से भरिए, अभिषेक दीजिए, ताकि आपके इस सामर्थ्य वचन को बड़े सामर्थ्य रूप से हम लोगों के हृदयों में बैठा सकें। प्रभु आप हमारी सहायता करें। इस प्रार्थना को प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन। सो वचन में लिखा है, धर्मियों की लालसा तो केवल भलाई की होती है। जो धर्मी लोग होते हैं, जो प्रभु के लोग होते हैं, जो प्रभु यीशु मसीह के लोग होते हैं, जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने वाले लोग होते हैं, उनकी जो इच्छा है, उनकी जो लालसा है, उनकी जो तमन्ना है, वो केवल और केवल भलाई होती है, क्योंकि हमारा प्रभु यीशु मसीह भला करने वाला प्रभु है। बोलो प्रभु यीशु मसीह की।
वचन में कई जगह लिखा हुआ है, मत्ती रचित सुसमाचार उसका 12 अध्याय और उसके 35 पद में, भला मनुष्य अपने मन के भले भंडार से भली बातें निकालता है। भला मनुष्य अपने मन के भले भंडार से भली बातें निकालता है, परंतु बुरा मनुष्य बुरी बातें निकालता है। और यही पद जो है लूका रचित सुसमाचार उसका 6 और 45 में भी ऐसे ही है। वहां लिखा है, क्योंकि जो मन में भरा है वही मुंह में आता है। जो मन में भरा है, जो हमारे मन मस्तिष्क में, जो हमारे दिमाग में भरा हुआ है, जो हमें शुरू से बचपन से जो सीखा है, वही हमारे व्यवहार में दिखाई देता है। वैसे ही हम करते रहते हैं। जो नीति वचन में हमने पढ़ा, भला मनुष्य धर्मियों की लालसा, धर्मियों की इच्छा, धर्मियों की तमन्ना, धर्मियों, धर्मियों का डिजायर, वो केवल भलाई होती है। लेकिन जो बुरा मनुष्य होता है उनके मन से केवल बुराई ही निकलती है। जो हमारे अंदर है, जो हमने बचपन से सीखा है, जिन परिस्थितियों में हम रहते हैं, वही हमारे जीवन से दिखाई देने लगता है। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं पुराने। हम जब प्राइमरी स्कूल में पढ़ते थे तो एक कहानी हमें सुनाई दी, हमें बताया गया था, हम किताबों में पढ़ते थे कि एक संत थे और वो संत जो है जा रहे थे नदी के किनारे से। उन्होंने देखा कि नदी में एक पत्ती ना, पेड़ का पत्ता जो है एक बह रहा है और उसी पेड़ के पत्ते के ऊपर एक बिच्छू बैठा हुआ है। बिच्छू समझते हैं ना, बिच्छू जो डंक मारता है, वो, वो भी बह जा रहा था। उस पेड़ के पत्ते के साथ वो भी बह रहा था। इनको बड़ी दया आई और उन्होंने उस पत्ते को बाहर निकाला और जब बाहर निकाल रहे थे तो बिच्छू ने उनको डंक मारा। तो बिच्छू ने उन्हें डंक मारा तो जो संत थे, उन जो संत के और चेले उनके साथ थे, वो कहने लगे, हे प्रभु, हे स्वामी, आप इसको क्यों बाहर निकाल रहे हैं, क्यों इसको, इसका जीवन बचा रहे हैं, ये तो आपको डंक मार रहा है। तो वो संत महाराज क्या बोले अपने चेलों से कि भाई इसका जो काम है ये कर रहा है और मेरा जो काम है बचाने का काम मैं कर रहा हूं। सो जो बचपन से जो हमारे जीवन में हमने सीखा है, जैसे कामों को सीखा है, जिन बातों को हम करते आते हैं, वही हमारे जीवन में जब हम बड़े भी हो जाते हैं, वैसे ही हमारा व्यवहार, वैसे ही हमारा आचरण, वैसे ही हम दूसरों को सताने वाले, वैसे ही हम क्रोध करने वाले, वैसे ही हम ईर्ष्या, ईर्ष्या करने वाले, वैसे ही हम गाली बकने वाले, वैसे ही हम दूसरों को फंसाने वाले हम बन जाते हैं।
लेकिन परमेश्वर का वचन कहता है, धर्मियों की जो लालसा है, धर्मियों की जो तमन्ना है, जो धर्मियों का जो डिजायर है, वो केवल भलाई होती है। चाहे वो किसी भी परिस्थिति में हो, कैसी भी समस्या में हो, कैसी भी परेशानी में हो, वो हमेशा भला सोचता है, भलाई करने की कोशिश करता है। चाहे कितना भी बड़ा तूफान हो जाए, कितनी भी बड़ी परेशानी आ जाए, कितनी भी बड़ा समस्या जीवन में खड़ा हो जाए, लेकिन वो दूसरों की भलाई ही करेगा, क्योंकि वचन कहता है धर्मियों की लालसा केवल भलाई होती है। बोलो प्रभु यीशु मसीह की। बाइबल से हम दो तीन उदाहरण देकर आपको समझाना चाहते हैं। पुराने नियम में एक बहुत ही सच्ची घटना है। पिछले इतवार को हम इसमें से कुछ बातें बताए थे और आज फिर हम उसी लड़की के बारे में बात करते हैं जो गुलाम थी। सोमरोन के राजा ने आप अराम के सेनापति, अराम के राजा ने इस्राएल पर आक्रमण किया और इस्राएल देश को जीत लिया। और पहले जमाने में जब कोई राजा किसी को जीत लेता था किसी, तो वो वहां के लोगों को गुलाम बना के ले जाता था। हम सबों के ऊपर भी अंग्रेजों ने राज किया, हम सब गुलाम थे कभी, लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में हम लोगों को आज़ादी मिली, तो आज हम आज़ादी से जी रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। तो उस जमाने में भी राजा, अराम का राजा, उसका एक बहुत ही शक्तिशाली, बहुत ही सामर्थी सेनापति था, उसका नाम नामान था। उसने इस्राएल पर आक्रमण किया और इस्राएल को हरा दिया और वहां से सब कुछ उठा के ले आया इस्राएल देश से, और वहां के लोगों को भी बंधुआ बनाकर गुलामी करने के लिए अपने देश में ले आया। और ऐसे ही एक छोटी सी लड़की उसके घर में गुलामी करती थी। इस्राएल देश की वो प्रभु को मानने वाली, वो सर्वशक्तिमान परमेश्वर को मानने वाली वो लड़की, उसको भी वो लेके चला आया था अपने घर, ताकि वो उसके घर में गुलाम रहे, उसके घर में काम करे और सेवा करे। ये किस्सा आप दूसरा राजा, पवित्र बाइबल में दूसरा राजा किताब, दूसरे, दूसरे राजे में पांच अध्याय दूसरा और तीसरा पद पढ़ेंगे तो वहां आपको मिलेगा।
वो इस्राएली लड़की उसके घर में गुलाम है, उसके घर में सारे काम करती है, लेकिन इसको पता चला, इस लड़की को पता चला कि इसका स्वामी वो जो शक्तिशाली सेनापति था, वो शक्तिशाली तो था, लेकिन उसको साथ में कोढ़ की बीमारी लग गई थी। तो जब इस लड़की को पता चला, जो प्रभु परमेश्वर पर विश्वास करती थी, प्रभु को अपना जीवन का उद्धार करता मानती थी, इसको पता चला कि मेरी, मेरा स्वामी इतना शक्तिशाली है लेकिन इसको कोढ़ है, तो उसने कहा कि अगर ये शोमरोन के में होता तो वहां जो प्रभु का दास है उसको ठीक कर देता, उसको चंगा कर देता। बोलो प्रभु यीशु मसीह की। परिस्थिति खराब है, परिस्थिति बिल्कुल विपरीत है। आप कल्पना करिए, आप सोचिए उस लड़की के बारे में जो माता पिता से अलग है, छोटी लड़की है, 10-12 साल की लड़की है, अपने माता पिता से अलग है, दूसरे के घर में गुलाम की तरह रह रही है, वहां काम कर रही है। हम जानते हैं कि हमारा व्यवहार हमारे नौकरों के साथ, जो हमारे घरों में जो लोग काम करते हैं, हम उनके साथ कैसा व्यवहार करते हैं, वही समझ लीजिएगा। ऐसी विषम परिस्थिति में भी, गुलामी की जिंदगी जीते हुए भी, तकलीफ में रहते हुए भी, वो अपने मालिक की भलाई चाहती है, वो अपने मालिक की भलाई चाहती है। अपने स्वामिनी से कह रही है कि अगर ये शोमरोन में होता तो वहां इसका कोढ़ ठीक हो जाता। बोलो प्रभु यीशु मसीह की। और ये पूरी कहानी आप पढ़ सकते हैं कि जब वो गया सेनापति और उसका कोढ़ वहां ठीक हो गया। हम इस लड़की के बारे में आपको बताना चाहते हैं, परिस्थिति बिल्कुल विषम है, समस्या है, तूफान है, गुलामी की जिंदगी में है, अपने मन से कुछ कर नहीं सकती, अपने मन से कुछ सोच नहीं सकती, गुलाम है वो, लेकिन फिर भी वो अपने स्वामी की भलाई की कामना करती है। यही वचन सिखा रहा है, धर्मियों की जो लालसा होती है, धर्मियों की जो तमन्ना होती है, धर्मियों की जो डिजायर होती है, वो केवल और केवल भलाई होती है। बोलो प्रभु यीशु मसीह की।
भलाई होती है। चाहे कैसी भी परिस्थिति हो, कैसी भी समस्या हो, भला करने में आगे रहो। दूसरा एक उदाहरण हम आपको बताते हैं जो एक राजा के बारे में है। जो दुष्ट लोग होते हैं वो क्या करते हैं, ये हमने बताया। जो धार्मिक लोग हैं, जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने वाले लोग हैं, उन्होंने क्या किया? विषम परिस्थिति में, बिल्कुल गुलामी की जिंदगी में भी उन्होंने अपने, उस लड़की ने अपने स्वामी की भलाई सोची। दूसरा एक उदाहरण उसी पुराने नियम में पहले राजा की पुस्तक उसका 21 अध्याय पढ़ोगे तो वहां पर एक नबोद नाम का एक व्यक्ति है, नबोद, वो इस्राएली है। उसने अपना एक बगिया लगाया है, अंगूर का बगिया लगाया है, बहुत ही सुंदर बाग है उसका। और उस, उस बगिया पर वहां का जो राजा था, राजा अहाब, उसकी नजर पड़ गई, क्योंकि वो उसके राजभवन के सामने उसका वो बगिया था, उस गरीब व्यक्ति का, उस बेचारे व्यक्ति का जिसका नाम था नबोद। उसकी नजर पड़ गई और उसने कहा मैं इसके, इस बगिया को मैं ले लूंगा, इसको खरीद लूंगा। गया उससे बात करने कि भैया ये हमें दे दो, हमें बहुत पसंद है तुम्हारी ये बगिया, ये जो अंगूर की बगिया तुम लगाए हो ये हमें बहुत पसंद है, हमें दे दो, तुम्हें जो जितना भी पैसा मांगोगे हम दे देंगे। तो वो नबोद बोलने लगा, नहीं भैया ये हमारे बाप दादे का है, ये हमारे पितरों का है, ये यही एक उनकी निशानी है, मैं नहीं बेचूंगा, मैं नहीं बेचूंगा अपने पितरों की निशानी को। अक्सर हमारे गांव में ऐसा होता है ना, बड़े लोग हो जाते हैं जो बहुत पैसे वाले हो जाते हैं, तो जो गरीब आदमी किसान बेचारा अपना किसानी करता रहता है, वो उसकी निगाहें जो है उनकी ज़मीन में पड़ती है, वो जाके वो खरीदने की कोशिश करते हैं ज़्यादा पैसा। अक्सर आप लोग गांव में ये सब कहानी किससे सुनते होंगे कि ज़बरदस्ती दूसरों की ज़मीनों को खरीद लेते हैं, नहीं बेचना चाहता तो उसको हड़का के, उसको डरा के, गुंडे भेजकर किसी तरीके से हड़प लेते हैं उसका ज़मीन। और यहाँ ये वही है, ये नबोत अपने ज़मीन को जो उसके बाप दादा का एकलौता एक निशानी था, वो सुंदर बगिया था, वो नहीं बेचना चाहता था, लेकिन उस राजा की नज़र थी। और सबसे बड़ी बात कि वो जब उसको उसने मना कर दिया कि हम नहीं बेचेंगे, तो ये जो राजा है उदास हो गया, खाना पीना छोड़ दिया, खाना पीना छोड़ दिया। जब आपके मन के लायक काम नहीं होता है, जब आप किसी का नुकसान करना चाहते हैं, किसी को तकलीफ में, तकलीफ देना चाहते हैं, किसी को परेशान करना चाहते हैं, अगर नहीं होने पा रहा है तो आप उदास हो जाते हो, आप, आप खाना पीना छोड़ देते हो। इनके बारे में बात कर रहे हैं जो दुष्ट लोग होते हैं। अभी हमने पहले एक इजरायली लड़की की कहानी बताई जो धर्मी है और वो उस विषम परिस्थिति में भी उसने अपने स्वामी की भलाई की। दूसरा, इसके पास सब कुछ है, राजा है, सब कुछ है, लेकिन इस एक छोटी सी एक बगिया पर इसकी नजर पड़ गई, वो उसको पाना चाह रहा है और उसका मालिक कह रहा है कि मैं नहीं दूंगा, ये मेरे बाप दादे का इकलौता निशानी है, मैं नहीं दूंगा। और ये जो है बीमार हो गया, ये सोच सोच के बीमार हो गया, बताओ हमको नहीं दे रहा, हमको नहीं दे रहा। उसकी स्त्री जो है इजेबल, जो रानी थी, उसने कहा तू काहे के लिए उदास है, मैं तुम्हें ये बगिया दिलवा दूंगी। उसने एक स्कीम लगाई, एक चाल चली। रानी ने, इजेबल ने एक चाल चला। उसने कहा, उसने संदेश भिजवाया जहां पर ये नबोत रहता था वहां के घर, वो आसपास के लोगों को, उनके गांव के लोगों को, और कहा भैया फास्टिंग करो, प्रेयर करो, भू-, भूखे रह के प्रार्थना करो, आराधना करो। और जब ये नबोत वहां तुम उसको एकदम ऊंचे में बैठाना, और जब वो वहां रहेगा तो उसने कहा दो व्यक्तियों को, दो दुष्ट, वहां लिखा है, अगर उस कहानी को पढ़ोगे तो वहां लिखा है कि दो नीच जनों को, दो दुष्ट लोगों को वहां पर उसने खड़ा किया। और जब उन, उसको उन्होंने, उसने रानी ने आदेश दिया कि जब ये यहां पर आए तो तुम लोग चिल्ला चिल्ला के कहने लग, कहने लगना कि इसने राजा के विरोध में बलवा किया है, इसने परमेश्वर के विरोध में बलवा किया है। और जब ऐसे हल्ला हो जाएगा कि इसने गलत किया है, इसने बलवा किया है, तो तुम लोग सब उसको पत्थर से मार मार के मार डालना। इतना दुष्टता, इतनी चाल उस बगिया के लिए, कैसे हड़प लें, कैसे उसको ले लें। जो दुष्ट लोग होते हैं वो दुष्ट, उनका काम ही जो है दुष्टता का होता है। उसको मार डालने का स्कीम बनाया और दो व्यक्तियों को खड़ा किया। ये दो व्यक्ति कौन थे पता? इन्हीं के जात, इसी नबोत के जात बिलादर के थे, इसी के, इसी के धर्म के थे। झूठ मूठ के इन्होंने फास्टिंग किया, प्रेयर किया और वहां चिल्लाने लगे कि इसने राजा के विरोध में बलवा किया है, इसने परमेश्वर के विरोध में बलवा किया है। इसके अपने जाति के लोग। आज हम इस परिस्थिति में जो आज हम सब देखते हैं, ऐसे ही लोग हैं हमारे आसपास।
दुष्टों का, दुष्टों की आशा का फल क्रोध होता है, क्रोध होता है। लेकिन धर्मियों, धर्मी लोग चाहे जैसी भी परिस्थिति में हो, जैसे भी मुश्किल में हो, चाहे कैसा भी तूफान हो, वो हमेशा भलाई करते हैं, भला ही करते हैं। लेकिन दुष्ट दुष्टता से बाज नहीं आता है। इस नबोत के अपने लोगों ने, उसके अपने आसपास के लोगों ने, अपने गांव के लोगों ने, अपने परिवार के लोगों ने, उसके अपने जाति बिरादर लोग, उन्होंने उसके साथ बुराई कर दी और उसका, उसकी हत्या कर दी। और हत्या करने के बाद राजा जो है उसके उस जमीन को हड़प लेता है। तो जो दुष्ट लोग होते हैं, अगर उनसे बुराई नहीं हो रही है तो उदास हो जाते हैं, परेशान होने लगते हैं। अरे मैं इसका बुरा नहीं कर पा रहा हूं, अरे मैं, मैं इसको चाहता था कि ये गड्ढे में गिर जाए, अरे ये गिर नहीं रहा है। जो दुष्ट लोग होते हैं बुराई करने की सोचते हैं। एक और बहुत बढ़िया उदाहरण है, दूसरा सैमुएल उसका तेरह अध्याय पढ़ोगे, वहां राजा दाऊद का एक बेटा है, वो कुकर्म करना चाहता है, कुकर्म करना चाहता है और नहीं कर पा रहा है, तो बीमार पड़ गया, बीमार पड़ गया। उसके दोस्त ने कहा तुम क्या क्यों बीमार पड़ रहे हो? उसने कहा ऐसे ऐसे मैं कुकर्म करना चाहता हूं। आजकल दोस्त भी ऐसे मिलते हैं, आपके कुकर्म, आप कुछ गलत काम करना चाहते हो और साथ देते हैं। आप अगर कुछ गलत काम करना चाह रहे हो तो वो दोस्त लोग और आपका साथ देते हैं, जा बेटा और गड्ढे में गिर जा। कोई मना करने वाला नहीं, समझाने वाला नहीं कि नहीं ये गलत है, ये पाप है, ऐसा तुम मत करो। तो जो दुष्ट लोग होते हैं, अगर वो बुरा कर रहे हैं और उनसे नहीं हो रहा है तो वो बड़े क्रोधित हो जाते हैं और इतने क्रोध में बीमार पड़ जाते हैं, खाना पीना छोड़ देते हैं। लेकिन जो भले लोग होते हैं, जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने वाले लोग हैं, जो प्रभु यीशु मसीह को अपना प्रभु करके ग्रहण किए हुए लोग हैं, जो प्रभु यीशु मसीह के वचनों पे चलते हैं, वो चाहे किसी भी परिस्थिति में क्यों ना हो, हमेशा भलाई करते हैं। बोलो प्रभु यीशु मसीह की।
नए, अभी तो हमने दो <laughs> पुराने नियम का उदाहरण बताया आपको। नए नियम में आप प्रेरितों के काम उसका सात अध्याय पढ़ोगे, उनसठ और साठ पद, उस सात अध्याय में बल्कि छह अध्याय से स्तिफनुस के बारे में जिक्र है। स्तिफनुस प्रभु यीशु मसीह के स्वर्ग उठाने जाने के बाद वो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया और प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलने लगा। और उसको प्रभु यीशु मसीह के चेलों ने उसको बहुत सारे उसको अगुआ बनाया और वो प्रचार कर रहा था। और जब प्रचार कर रहा था और बहुत लंबा प्रचार किया, लोगों को समझाया प्रभु यीशु मसीह के बारे में, तो कुछ लोग गुस्सा हो गए और उसका खून करने के लिए वहां के लोग दौड़ पड़े। और वहां पर अगर उनसठ और साठ पद अगर पढ़ोगे तो वहां लिखा है कि स्तिफनुस के को पत्थरवाह करते रहे लोग, पत्थर से उसको मार मार। प्रभु यीशु मसीह के वचन का प्रचार करने के लिए वो खड़ा था, वो प्रचार कर रहा था प्रभु यीशु मसीह के बारे में, और लोगों ने उसको पत्थर से मार मार के मार मार के मार डाला। और उस मारने में वहां पौलुस भी, जिसका नाम पहले साउल था, वो भी सम्मिलित था। लेकिन आप उन वचनों को पढ़ोगे, हम यहां पर बता रहे हैं धर्मियों की लालसा भलाई की होती है। स्तिफनुस को पत्थर से मार रहे हैं लोग, उसके, उसके ऊपर बड़े-बड़े पत्थरों से उसको मार रहे हैं कि मर जाए, भीड़ लगाकर उसको मार रहे हैं। लेकिन वहां पर स्तिफनुस क्या प्रार्थना कर रहा है कि हे पिता, हे प्रभु, हे परमेश्वर, मेरी मौत का जो है इसके इन लोगों के ऊपर कोई इसका दंड न देना। लोग पत्थर से मार रहे हैं, वो उनके लिए प्रार्थना कर रहा है कि मेरा मौत जो है इनके सर पे मत लगाना। धर्मियों की लालसा केवल भलाई की होती है। अंतिम क्षण में भी, मौत के आगोश में जाने से पहले भी स्तिफनुस ने प्रार्थना की कि हे पिता, हे परमेश्वर, मेरी मौत का जो है इनके सर पर, इनके मेरे मौत का इनके सर पर दंड न हो। बोलो प्रभु यीशु मसीह की। धर्मियों की लालसा केवल भलाई होती है, परंतु दुष्टों का अंत क्रोध होता है। जो दुष्ट होते हैं, जो परमेश्वर के वचन पे नहीं चलते, प्रभु यीशु मसीह की आज्ञाओं को नहीं मानते, वो उनका जो अंत का जो फल है वो क्रोध है। और वो क्रोध में आकर कुछ भी करते हैं, वो पाप करते हैं, वो किसी भी तरह का कुछ भी जुर्म करते हैं।
लेकिन जो धर्मी है, जिन्होंने प्रभु यीशु मसीह को अपना प्रभु ग्रहण किया है, जिन्होंने अपने पाप को प्रभु यीशु मसीह के लहू से धोया है, उनका जो अंत है वो केवल भलाई है, भलाई है और भलाई है। बोलो प्रभु यीशु मसीह की। मूसा नबी जब इसराइलियों को लेकर जा रहे थे, मिस्र की गुलामी से जो छुड़ाकर लेके जा रहे थे, 40 वर्ष तक वो जंगलों में इसराइलियों को लेकर रहे और इन 40 वर्ष में कई बार इसराइली लोग परमेश्वर को गुस्सा दिलाए, परमेश्वर को रुष्ट किए और कई बार परमेश्वर ने चाहा कि इनको नाश कर दे, लेकिन मूसा उनके बीच में खड़ा हो जाता था और कहता है, कहता था कि अगर तू इनको नाश करना चाहता है तो पहले अपने पुस्तक से मेरे नाम को काट। सीधा परमेश्वर से मूसा कहता था, जो तूने अपने पुस्तक में मेरा नाम लिखा है वहां से मेरे नाम को काट दे, मिटा दे। जो धर्मी होते हैं हमेशा भलाई की सोचते हैं, हमेशा भलाई की सोचते हैं। धर्मियों की लालसा, धर्मियों की तमन्ना केवल भलाई होती है, केवल भलाई होती है। बोलो प्रभु यीशु मसीह की। हमारा प्रभु यीशु मसीह जिस पर हम विश्वास करते हैं, जिसको हमने अपना उद्धारकर्ता प्रभु ग्रहण किया हुआ है, अगर उसके जीवन को भी आप देखेंगे तो जब प्रभु यीशु मसीह को लोग कोड़े मार रहे थे, यीशु मसीह को लोग सता रहे थे, उनकी बेइज्जती कर रहे थे, उनके आंख को बंद करके कहते थे बता किसने मारा, उसके मुख, मुख में थूक देते थे। यीशु मसीह ने हमारे लिए अपने मुंह में थुकवाया है। जिस यीशु मसीह पर हम विश्वास करते हैं वो यीशु मसीह हमारे लिए उस क्रूस पर से भी जब उसको उसके हाथों और पैरों पर कीले ठोक दी, उसके पसली पर भाला मारा, उसको कोड़े लगाए, उन कोड़ों में कीले होती थी जो जब एक बार शरीर में चिपकता था तो पूरा मांस लेकर उथड़, उखड़ता था और खून की फव्वारा बहती थी। लेकिन उस दर्द में भी, उस पीड़ा में भी, उस परेशानी में भी, उस क्रूस पर चढ़े हुए प्रभु यीशु मसीह ने प्रार्थना की, हे पिता इन्हें क्षमा कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। वो हमारा प्रभु, हमारा हमसे प्रेम करने वाला प्रभु, वो हमारे लिए वो हमारे लिए उसने अपने आप को बलिदान कर दिया। अगर किसी बाप के किसी इकलौते बेटे को आप मारोगे, ना केवल मारोगे, जान से मारोगे, तो वो बाप क्या करेगा? अगर आप सिंपली आप, आपको बताता हूं मैं, प-, प्रभु यीशु मसीह महान परमेश्वर का इकलौता पुत्र, उसको जब लोग क्रूस पर चढ़ा रहे थे, जब मार रहे थे, कोड़े लगा रहे थे, बल्लम से मार रहे थे, किसी बाप के सामने किसी के बेटे को आप मारेंगे तो क्या बाप चुप रहेगा? चुप रहेगा? इसीलिए प्रभु ने प्रार्थना की, हे पिता इन्हें क्षमा कर, क्योंकि नहीं जानते कि क्या करते हैं। हे पिता इन्हें क्षमा कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। बोलो प्रभु यीशु मसीह की। हमारे प्रभु यीशु मसीह के लिए जोर से ताली बजाकर धन्यवाद दें, जोर से ताली बजाएं। उसने हमारे छुटकारे के लिए, उसने हमारे आजादी के लिए अपने शरीर पर कोड़े खाए, मृत्यु को सह ली और हमें छुड़ाया। वो पाप की मजदूरी मृत्यु से हमें आजाद किया, हमें बचाया। बोलो प्रभु यीशु मसीह की। तो धर्मियों की लालसा केवल, बोलिए, धर्मियों की लालसा केवल भलाई की होती है। चाहे कैसी भी परिस्थिति हो, कैसा भी तूफान हो, कैसा भी समस्या हो, कैसी भी बड़ी परेशानी हो, लेकिन जो धर्मी हैं, जो प्रभु यीशु मसीह के खून से धुले हुए लोग हैं, प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने वाले लोग हैं, वो भला करना नहीं भूलते। हमने आपको दो उदाहरण दे के बताया है, तीन उदाहरण दे के बताया है। उस छोटी लड़की इस, इस के बारे में जो गुलाम थी, गुलामी की जिंदगी जी रही थी, फिर भी उसने अपने स्वामी का भला किया। परिस्थिति बिल्कुल नेगेटिव, बिल्कुल विपरीत, फिर भी उसने भलाई की। हमने दूसरा उदाहरण आपको बताया स्तिफनुस के बारे में। उसको लोग पत्थर से मार रहे थे, पत्थर से मार रहे थे, मार मार के एकदम उसकी जान निकल रही थी, लेकिन फिर भी उसने प्रार्थना की कि मेरा, मेरी मौत की जो दंड है इनके ऊपर ना पड़े। मूसा, इस्राएली लोग बार-बार परमेश्वर को गुस्सा दिलाते थे। परमेश्वर चाहता था इनको नाश कर दे, लेकिन मूसा बीच में खड़ा होकर सीधा परमेश्वर से कहता है, अगर तू इन्हें नाश करना चाहता है तो पहले मेरा नाम तू अपने पुस्तक से काट दे, निकाल दे बिल्कुल। इतना प्रेम करने वाला। और अंतिम हमने बताया कि प्रभु यीशु मसीह जिसने उस कष्ट में भी, उस परेशानी में भी, क्रूस पर जब आप चढ़ो, किसी, अब तो ये दंड होता नहीं, लेकिन अगर आप पढ़ोगे कि क्रूस पर जिन्हें चढ़ाया जाता था कितना उन्हें कष्ट होता था, कितनी परेशानी होती थी, एक एक शब्द जब मुंह से निकालने के लिए उन्हें श्वास खींचना पड़ता था, जब सांस खींचेंगे तब आवाज निकलेगी, और सांस खींचने के लिए दम लगाना पड़ता था, और जब दम लगाते होंगे तो इन हाथों में जहां कील गड़ा हुआ है वहां पर बहुत ज्यादा पीड़ा होता होगा। लेकिन फिर भी प्रभु यीशु मसीह ने प्रार्थना की, पिता इन्हें क्षमा कर, क्योंकि नहीं जानते क्या करते हैं। वही प्रभु यीशु मसीह हमसे और आपसे आज ये कहता है कि चाहे कैसी भी परिस्थिति हो, कैसी भी समस्या हो, कैसा भी जीवन में तूफान उठा हो, कैसी भी तकलीफ हो, भलाई करने से अपने हाथ को मत रोकना, क्योंकि जो धर्मी होते हैं उनकी जो तमन्ना है, उनकी जो डिजायर है, उनकी जो इच्छा है, वो केवल और केवल भलाई होती है। बोलो प्रभु यीशु मसीह की। आइए हम सब खड़े हो जाएंगे और प्रार्थना में चलेंगे। सर्वशक्तिमान दयालु पिता परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह के नाम से एक बार फिर से प्रभु हम आपके चरणों के करीब आते हैं। धन्यवाद देते हैं आपके इस वचन के लिए जो आज आपने दिया है। प्रार्थना करते हैं कि वचन शैतान हम सबों के हृदय से चुराने ना पाए। प्रभु हम इस वचन के मुताबिक अपने जीवनों को ढाल सकें। प्रभु आप हमारी, हम सबों की सहायता करें। हमारी प्रार्थना है प्रभु, ये आपके बच्चे हैं, आपके इस भवन में, आपके इस दरबार में आए हैं और खड़े हैं प्रभु। हमारी प्रार्थना है, जैसा कि आपका वचन कहता है मत्ती सात सात में, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो तुम पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है, जो कोई ढूंढता है वो पाता है, और जो खटखटाता है उसके लिए खोला जाता है। प्रभु आपका वचन कहता है, मेरे नाम से जो कुछ तुम मांगोगे मैं तुम्हारे भर दूंगा। प्रभु हमारी प्रार्थना है, यहाँ जितने भी लोग आए हैं ये तेरे बेटे और बेटियां हैं प्रभु, और तुझ पर विश्वास करने वाले लोग हैं। प्रभु हमारी प्रार्थना है आप इनकी हर एक जरूरतों को, इनकी इच्छाओं को, इनके मनोकामनाओं को आप इन्हें पूरा करें प्रभु, और इन्हें बहुत आशीष दे प्रभु, बहुत आशीष दे प्रभु जी। हमारी प्रार्थना है प्रभु, अंत जैसा कि आपका वचन कहता है कि प्रभु तू अपने प्रभु परमेश्वर की उपासना करना तो तेरे अन्न जल पर आशीष देगा और तेरे बीच में से रोग दूर करेगा, तेरे बीच में ना किसी का गर्भ गिरेगा और ना कोई बांझ होगी, और तेरी आयु मैं पूरी करूंगा। प्रभु आपका वचन कहता है आपके कोड़े खाए जाने से हम चंगे होते हैं। इन वचनों का लेकर हम आपके करीब आते हैं, हम प्रार्थना करते हैं प्रभु अपने इन बच्चों की उन हर एक इच्छाओं को तू पूरा कर, अपने इन बच्चों की हर एक जरूरतों को तू पूरा कर, इनके हर एक समस्या, हर एक तूफान, हर एक परेशानी यीशु के लहू से इसी समय इनके जीवन से भस्म हो जाए। प्रभु हमारी विशेष प्रार्थना है, अपना हाथ बढ़ाकर इन्हें छू लीजिए। उन हर एक दुष्ट की ताकतों को, उन दुष्ट आत्माओं को यीशु मसीह के लहू से हम भस्म करते हैं। In the name of Jesus, यीशु के नाम से प्रभु अपने सामर्थ्य को प्रकट कर, हर एक के जीवन में अपने आत्मा का अभिषेक बहुत आयत से दे प्रभु। इनके हर एक आवश्यकताओं को तू पूरा कर, दया कर प्रभु जी, दया कर। तू दया का सागर है, तू दया का स्रोत है। इसी समय अपना हाथ बढ़ा, इसी समय हे स्वर्गीय पिता अपना हाथ बढ़ा, इसी समय इन्हें छू ले, इन्हें छू ले, इन्हें छू ले प्रभु जी। धन्यवाद देते हैं प्रभु, धन्यवाद देते हैं प्रभु। तू हमारी प्रार्थनाओं को सुनता है, तू हमारी प्रार्थनाओं को सुनता है। आपका वचन कहता है जिन्होंने उसकी ओर दृष्टि की उन्होंने ज्योति पाई और उनका मुंह कभी काला नहीं होने पाया। इस दीन जन ने पुकारा और यहोवा ने सुन ली और उसके हर एक कष्टों से उसे छुड़ा लिया। धन्यवाद देते हैं प्रभु जी। इनके तेल और पानी के ऊपर हम आपका अनुग्रह चाहते हैं, आपकी आशीष चाहते हैं प्रभु जी। हमारी विशेष प्रार्थना है आप अपने पवित्र आत्मा का सामर्थ्य इनके तेल पानी रुमाल कपड़ों में प्रवेश करे, ताकि जहां कहीं भी ले जाते हैं प्रभु इनका हर एक हर एक इच्छा यीशु के नाम से पूरी हो जाए। प्रभु आप आपके वचन के अनुसार इनके जीवन से केवल भलाई ही हो, भलाई ही हो। प्रभु हर एक के ऊपर दया करें और आशीष दें। धन्यवाद के साथ इस प्रार्थना को प्रभु यीशु मसीह के नाम से हम मांगते हैं, आमीन। आप परमेश्वर पिता का प्रेम, प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह और पवित्र आत्मा की संगति और सहभागिता आज से लेकर हमेशा हमेशा तक हम सबों के साथ बनी रहे। आमीन।